पाठ चार, रानी लक्ष्मीबाई। पहले हमारे देश में अंग्रेज़ राज करते थे। 15 अगस्त 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ। देश को स्वतंत्र कराने के लिए बहुत से वीरों ने अपनी जान की बाजी लगा दी। उन वीरों में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का नाम बहुत प्रसिद्ध है। लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1835 को काशी में हुआ था। बचपन में उनका नाम मनु था। मनु बहुत साहसी थी। वह कठिनाई आने पर कभी घबराती नहीं थी। बचपन से ही उसे हथियार चलाने और घुड़सवारी करने का बड़ा शौक था। जब मनु केवल पंद्रह वर्ष की थी, तभी उसका विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव के साथ हो गया। विवाह के बाद वह रानी लक्ष्मीबाई कहलाने लगी। विवाह के एक वर्ष बाद रानी ने एक पुत्र को जन्म दिया। सारे राज्य में खुशी की लहर दौड़ गई, लेकिन यह खुशी अधिक समय तक नहीं रही। चार महीने बाद उनके पुत्र की मृत्यु हो गई। संपूर्ण राज्य शोक सागर में डूब गया। गंगाधर राव भी इस दुख को सह नहीं सके और दो वर्ष बाद उनका निधन हो गया। किंतु मृत्यु से पूर्व उन्होंने एक बालक गोद ले लिया था, जिसका नाम दामोदर राव रखा गया। भारत की प्राचीन परंपरा के अनुसार कोई निसंतान व्यक्ति किसी बालक को गोद ले सकता है। गोद ली गई संतान को ही उस व्यक्ति की संपत्ति पर अधिकार मिलता है। किंतु उस समय अंग्रेज़ अपने राज्य का विस्तार कर रहे थे। इसके लिए वे नई नई चालें चलते थे। उन्होंने एक ऐसा कानून बनाया कि जो भारतीय राजा निसंतान मरेगा, उसका राज्य अंग्रेज़ी राज्य में मिला लिया जाएगा। अतः अंग्रेज़ों ने दामोदर राव की झांसी का उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया और झांसी पर अधिकार करने के लिए अंग्रेज़ी सेना भेज दी। अंग्रेज़ों के ऐसे व्यवहार पर रानी लक्ष्मीबाई को बहुत क्रोध आया। उन्होंने बड़े साहस से अंग्रेज़ी सेना का मुकाबला किया। रानी की सेना ने अंग्रेज़ी सेना को मार भगाया। झांसी में शांति हो गई और प्रजा आराम से रहने लगी। लेकिन अंग्रेज़ चुप नहीं बैठे। जल्दी ही उन्होंने फिर हमला किया। इस बार हमला दो ओर से किया गया था। रानी की सेना ने हिम्मत के साथ शत्रुओं का सामना किया। दोनों सेनाओं के बीच भयंकर युद्ध हुआ, लेकिन अंग्रेज़ी सेना आगे न बढ़ सकी। तब अंग्रेज़ों ने झांसी के कुछ लालची सैनिकों को घूस देकर अपनी ओर मिला लिया। उन्होंने झांसी के किले का गुप्त द्वार खोल दिया।
जब रानी ने अंग्रेज़ी सेना को किले के अंदर घुसते देखा तो वे सारी बात समझ गई। उन्होंने अपने पुत्र को अपनी पीठ से बाँध लिया और घोड़े पर सवार होकर वहाँ से निकल चली। उनके साथ कुछ वफादार सैनिक भी थे। रानी काल्पी की और बढ़ती गई। अंग्रेज़ रानी को अपने लिए बड़ा खतरा समझ रहे थे, इसलिए वे जल्दी से जल्दी उनका अंत कर देना चाहते थे। अब अंग्रेज़ी सेना ने पूरी ताकत से रानी पर हमला बोल दिया। रानी शत्रुओं से घिरती जा रही थी, लेकिन उन्होंने साहस नहीं छोड़ा। वे पूरे जोश से युद्ध कर रही थी। अंग्रेज़ सैनिकों ने रानी को पूरी तरह घेर लिया था। उनके शरीर में कई बड़े घाव हो गए थे। तब रानी के वफादार सैनिक उन्हें बाहर निकाल लाए। रानी ने बहुत कमज़ोर आवाज़ में कहा, मेरा अंत निकट है। तुम लोग मेरे शव को जल्दी से जल्दी जला देना, जिससे शत्रु मेरे शरीर को न छू सके। 18 जून अठारह को 23 वर्ष की उम्र में रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु हो गई। उनके बलिदान ने उन्हें सदा के लिए अमर कर दिया। आज भी लोग झांसी की उस बहादुर रानी को बड़े आदर के साथ याद करते हैं।